युवा जुड़ेंगे, बाल से बाल जुड़ेंगे, महिला से महिला जुड़ेंगे और महिला का टीम भी बनाएंगे।
ये इस मुहिम को आगे
जागरूकता हो चाहे वोट में हो, 2024 का इलेक्शन आने वाला है, सभी लोगों को सड़क में
को हमारे ज़मीनों को ये लूटने का काम कर रहे हैं। और बिल्कुल आज हमें jairam mahto दादा की
जो दलों को, राजनीतिक दल है, सबको उखाड़ के फेंकने के लिए ये हम लोग संगठन विस्तार
में देखना चाहते हैं,
बिल्कुल देखना चाहते हैं और ये समय की मांग भी।
जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, झारखंडी एकता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, वीर बिरसा अमर रहे अमर रहे अमर रहे, सिद्धू कान्हू अमर रहे अमर रहे अमर रहे, निर्मल दादा अमर रहे अमर रहे अमर रहे। अरे कैसे लिया झारखंड, लड़ के लिया झारखंड, अरे कैसे लिया झारखंड।
जोहार, आप देख रहे हैं झारखंड प्लस। अभी हम हैं कांके में और आपको पता ही होगा कि jbkss का लगातार विस्तार को लेकर हम वीडियो आपको देते आ रहे हैं। अभी हम प्रखंड स्तरीय विस्तार कांके की ओर से तमाम जो क्रांतिकारी लोग हैं ये एक मीटिंग रखे थे और अपना jbkss को किस तरह से विस्तार करें इसको लेकर बातें, चर्चाएं, परिचर्चाएं की गई। उसी बीच jbkss के सक्रिय सदस्य और जेएसएसयू के प्रमुख devendranathmahto भी पहुंचे थे। तमाम चीज़ों को जानकारी लेने से पहले हम इन लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं, आखिर jbkss के विस्तार में अपना किस तरह से योगदान देंगे और अपना भूमिका निभाएंगे। आ, सबसे पहले जोहार दादा।
जोहार, आपका तमाम जितना सब्सक्राइबर हैं सभी को मेरा तरफ से झारखंडी जोहार है।
जी जी, जिस तरह से jbkss का विस्तार के लेकर आप तमाम प्रखंड स्तरीय, जिला स्तरीय बात को रख रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, सभा कर रहे हैं। अभी आप कांके प्रखंड स्तरीय एक सभा रखे थे, किस तरह का क्या कुछ बातें हुई?
देखिए, चूँकि सबको पता है दो साल से आंदोलन जो चल रहा है, भाषा से खतियान से शुरू होकर नियोजन, विस्थापन, पुनर्वास, दुनिया भर का जो हम लोग का समस्या है झारखंडियों का। चूँकि तेईस साल का झारखंड में हम सभी को कुछ मिला नहीं, केवल नाम का झारखंड मिला और अभी भी बाहरियों का कब्जा है हर क्षेत्र में, चाहे वो नौकरी का क्षेत्र हो, चाहे राज करने का बारे सांसद विधायक का हो, अपना कांके विधानसभा ही देख सकते हैं आप, यहाँ पर अपना एक लोकल विधायक तक नहीं है। ये झारखंडियों का दुर्भाग्य है। और विशेषकर झारखंड में कांके में बैठक करने का मूल उद्देश्य ये था कि कांके विश्व में प्रसिद्ध है, यहाँ के जो खूबियाँ हैं अगर गिनाना शुरू करें तो सुबह से शाम हो जाएगा, लेकिन यहाँ के लोगों को इतना विस्थापन, इतना दर्द झेलने के बाद भी अभी तक जो इनका हक अधिकार है थर्ड और फोर्थ ग्रेड में भी, वो अभी तक नहीं मिल पाया है। ये कहीं ना कहीं दुर्भाग्य है और ये समस्त पूरे झारखंड में ये ज्वलंत मुद्दा है कि हम लोग हम लोगों का ज़मीन छीना गया, वहाँ उद्योग लगाया गया और हम सभी को कुछ नहीं मिला, जीरो।
जी जी।
और बस यही हम लोग का मेन लड़ाई है कि हम लोग का हक अधिकार कैसे मिले। और एकमात्र विकल्प अभी पूरा झारखंड की जनता देख रही है, jairam mahto के सिवाय और कोई नज़र नहीं आ रहा है। बाकी सबने हम सभी को ठगने का काम किया है। इसलिए हम लोग दो हज़ार चौबीस में सभी सरकार को, जो दलों को, राजनीतिक दल है, सबको उखाड़ के फेंकने के लिए ही हम लोग संगठन विस्तार के ऊपर जोर दिए हुए हैं।
जी, और भी लोग हैं, इनसे हम बातें करने की कोशिश करते हैं। jbkss को विस्तार के लेकर आप अपने स्तर से किस तरह की बातें और चर्चाएं परिचर्चाएं की गई?
देखिए, जिस तरह जयराम दादा ने इस मुहिम को छेड़ा है और हम लोग को देखा जाए तो कांके थोड़ा सा पिछड़े हुए थी, लेकिन हम लोग अपना प्रयास से लोगों के बीच में जा जा कर के जागरूकता फैलाएंगे और हम लोग झारखंडियों के साथ में कैसा शोषण हो रहा है, पढ़ाई के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में जहाँ पर भी शोषित हो रहे हैं, उन समस्याओं को लेकर हम लोग विरोध जता के और झारखंड के हित के लिए इस मुहिम को आगे बढ़ाएंगे।
जी। जी, jbkss को विस्तार को लेकर आप एक मीटिंग रखे थे, इसमें क्या कुछ बातें निकल के आई, किस तरह से अपने इस विधानसभा में jbkss का परचम लहराने काम करेंगे?
jbkss का बैठक में हम लोग का ये विस्तार करना है, कैसे विस्तार करना है। अभी बहुत से लोगों की ये जानकारी है कि शोषण हो रहा है, शोषित है, लेकिन लड़ेगा कौन?
जी।
लड़ेगा दूसरा कोई लड़ेगा, मेरा बेटा नहीं लड़ेगा, मतलब मेरा बेटा दूसरा काम करेगा। या बहुत सारे लोगों का ये सोच है कि हाँ लड़ने वाले तो लड़ रहे हैं, वो सब लड़के हक अधिकार देंगे, लेकिन हम लोग को क्या करना है कि उन आखिरी अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना, पहुंचना है और सबको आंदोलन में हो, चाहे किसी भी तरह का जागरूकता हो, चाहे वोट में हो, 2024 का इलेक्शन आने वाला है, सभी लोगों को सड़क में लाने का हम लोग कोशिश करेंगे। विचार तो सबका है कि हाँ झारखंड में गलत हो रहा है और लड़ना भी सबको है, लेकिन जो लोग सड़क में नहीं आ रहे हैं, मतलब विचार मतलब 100% लोगों का है कि हाँ गलत है, लेकिन उन लोगों को अपने साथ जोड़ना, अपने साथ सड़क से लेकर सदन तक ले जाना, यही हम लोग का विस्तार के लिए मीटिंग हुआ।
jbkss का विस्तार को लेकर तमाम चीज़ों की बात कह रहे हैं आप, उसके लेकर बहुत सारे फाइनेंशियल चीज़ों का भी ज़रूरत पड़ता है, किस तरह से उसको सपोर्ट करिएगा आप इलेक्शन के टाइम?
उसके लिए हम लोग अंतिम व्यक्ति तक जाएंगे, बोलेंगे कि आप सहयोग कीजिए, 5 रुपया 10 रुपया लोग सहयोग कर भी रहे हैं।
जी।
ये ऐसा नहीं कि हम लोग किसी कोई पार्टी हम लोग को फंड दे दे उसमें हम लोग बिकने वाले आदमी नहीं, हम लोग को गरीब आदमी 10 रुपया 5 रुपया अपना 5 रुपया 10 रुपया लगा के सहयोग करेंगे। ये बिकने वाली पार्टी नहीं है, हर अंतिम व्यक्ति हम लोग को सहयोग करेगा और फंडिंग करेगा, इसमें हम लोग को कोई कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। झारखंड की जनता अब जग चुकी है।
जी, और भी लोग हैं, इनसे हम बातें करने की कोशिश करें। जयराम को लोग मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाह रहे हैं।
प्रधान जी हैं, प्रधान जी हैं ग्राम।
अच्छा, पर, सबसे पहले जोहार।
जोहार दादा।
जयराम दा को सबको ही चाह रहे हैं कि हमें मुख्यमंत्री के तौर पर देखना, आप क्या चाहते हैं?
बिल्कुल, आज हम तमाम झारखंड में देखते हैं दादा कि हमारे जितने भी मुख्यमंत्री हैं, समाज के जितने भी विधायक हैं, वो सारे लोग आज कहीं न कहीं हमारे झारखंड को, हमारे रीति रिवाज, हमारे जंग जंगल जमीन को, हमारे ज़मीनों को ये लूटने का काम कर रहे हैं। और बिल्कुल आज हमें jairam mahto दादा की तरह ही एक मुख्यमंत्री की आवश्यकता है जो हमारे हक अधिकार के लिए लड़े दादा।
जी, जयराम दा-, जयराम दादा के बारे में अभी jbkss का विस्तार को लेकर आप इस तरह का, अ, कांके में मीटिंग रखे थे, क्या कुछ बातें निकल के आई, किस तरह से jbkss को अपने स्तर से, अ, सपोर्ट करेंगे, आगे लेके जाएंगे, क्योंकि जी, आपके क्षेत्र में देखने को मिल रहा है कि कुछ उस क्षेत्र उस लायक नहीं हो पाया है जिस तरह से दो, अ, हजारीबाग, धनबाद, बोकारो में देखने को मिलता है, कैसे करिएगा इसको?
सबसे पहले तो आपको जोहार। आज देवेंद्र दा के नेतृत्व में ये प्रखंड स्तर जो हम लोग का मीटिंग रखा गया था, इसको हम लोग सफल करने के लिए हम लोग सभी, देखिए आप बोल रहे हैं विस्तार के, तो यहाँ जितने भी देख रहे हैं आप, ये हर एक क्षेत्र का, हर एक पंचायत का आदमी है।
जी। जी।
कोई जी, कोई उप मुखिया है तो कोई वार्ड सदस्य, तो और ऐसे करके अनेकों मुखिया उखिया। तो ऐसा है सर, हम लोग का जो विस्तार होगा, ठीक है, वो ग्रामीण स्तर में और जितने भी हम लोग का युवा से युवा जुड़ेंगे, बाल से बाल जुड़ेंगे, महिला से महिला जुड़ेंगे और महिला का टीम भी बनाएंगे इस कांके विधानसभा क्षेत्र में। और जो कोई बोलते हैं महतो का, ये क्या बोलते हैं, महतो लोग आंदोलन कर रहा है, तो ये महतो लोग नहीं कर रहा है, इसमें कोई मुंडा भी है, कोई भगत भी है, कोई बैठा भी है, कोई नायक भी है। तो ये हम किसी मा-, तो एक समुदाय का ये लड़ाई नहीं है और ये माटी का लड़ाई है, तो इसमें सब कोई आकर रहेंगे। और हमको कहना है, झारखंड भारत में अगर अंग्रेज आए थे तो एकमात्र कारण था जाति। जाति के आधार पे हम लोग बटे थे, ऊंच नीच के आधार पे बटे थे। तो हमको कहना है आज अगर झारखंड का नवनिर्माण करना है, जो आरोप लगाते हैं कि इसका ये, ये लोग का जात का ये है वो है, तो हमको कहना है झारखंड का नवनिर्माण करना तो सब एक होके चलेंगे तभी नवनिर्माण हो सकता है। किसी का एक, एक, एक का आरोप लगा देने से नहीं होता। और आरोप लगाते हैं आप लोग तो आप लोग देखे हैं, आरोप वही लगाते हैं जो jbkss को जानते नहीं हैं। अगर विस्तार से आप देखेंगे तो यहाँ सभी समुदाय का योगदान है। और आज हमारे जो यहाँ सभी सदस्य आए हुए हैं, उन लोग का जितने भी सदस्य हुए, आज वो सदस्य अपने स्तर पे अपने जितने भी ग्राम तीस चालीस जो क्या बोलते हैं ग्राम है, वहाँ जाके अपने कमेटी का विस्तार करेंगे, बताएंगे यहाँ का मूल मा-, कारण क्या है। यहाँ जो कचरा है, यहाँ कचरा बाहर से आए लोग का यहाँ जमा है, प्लस कि हम लोग तो कचरा नहीं करते, ग्रामीण क्षेत्र में कचरा फेंका जाता है कि ग्रामीण क्षेत्र में ग-, कचरा जमा होता है, वहाँ कचरा आके डंप होता है। वो गंदगी का जो है झारखंड भी हम लोग के लिए बनेगा, लेकिन झारखंड का ज-, अनेकों क्षेत्र से कचरा आके ज-, जमा होगा, वो गंदगी भी हम लोग सुनेंगे, सूंघेंगे। और यहाँ जो है कैंसर का हॉस्पिटल बना है, यहाँ बनने से पहले माननीय पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास जी ने बोला था यहाँ का लोकल लोग को नौकरी देंगे, तो अभी जो है उसका रिबन काट दिए माननीय मुख्यमंत्री, अभी तत्काल मुख्यमंत्री हैं, तो कहा उस पर अभी ये लोग बात नहीं कर रहा है, इस पर नौकरी किसको लगना चाहिए किसको नहीं लगना चाहिए, नहीं वो रिबन काटा है वो जाने, जानेगा, ऐसा बोला जाता है। तो ये सब लड़ने का विचार है कि यहाँ का अस्थायी मुद्दा का विचार है? यहाँ अस्थायी लोग को जब तक नौकरी नहीं लगे कौन सा विकास कर रहे हैं आप? झारखंड मुक्ति मोर्चा बनी किस लिए है? यही बात के साथ मैं अपना वाणी को विराम करता हूँ।
जी। लोग बोल रहे हैं tiger jairam mahto को 2024 में CM के रूप में देखना चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं?
हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है कि वो बनेंगे ही।
हंड्रेड परसेंट। कैसे करिए, कैसे करिएगा?
हम, हम झारखंडी पूरा जोर तोड़ बल धन सब चीज़ लगा के ही उनको बनाएंगे, मिलजुल के बनाएंगे, क्योंकि हमारा झारखंड आज सोने की चिड़िया कहा जाता था, आज उसको चा-, चांदी के एक तांबा के बराबर नहीं छोड़ा जा रहा है, इतना लूटा जा रहा है। आज हम लोग को इतना लूटा गया कि घर से का बाहर भी हम लोग को जगह नहीं मिलेगा।
जी चलिए, आ, हमारे बीच jbkss के सक्रिय सदस्य और जेएसएसयू के प्रमुख devendranathmahto हैं, वो भी पहुंचे हुए हैं।
जोहर।
सबसे पहले जोहार दादा, क्या कुछ बातें, चर्चाएं, परिचर्चाएं हुई कांके की इस धरती पे, क्योंकि आप इस jbkss को विस्तार को लेकर आए थे, क्या कुछ बातें सामने आई?
जोहार जोहार जी। अभी जहाँ खड़ा है हम लोग अंचल परिसर कांके में है और आज कांके प्रखंड जो है और कांके विधानसभा जो है ये Ranchi जिला का सबसे बड़ा विधानसभा है।